हे गाइस स्वागते आप सबका मेरे चैनल पे एक बार फिर से और ले क्या हो एक और ब्रैंड ने वीडियो सो दोस्तों आज इस वीडियो में हम कोई भी स्नीकर अंबॉक्सिंग नहीं करने वाले हैं टैटल से आप लोगों को पता चल गया होगा मैं किस बारे में बात करने वाले हो जी हां दोस्तों कुछ ऐसे टॉपिक है जिनके बारे में आज मैं बात करूँगा जिन से आपकी जो भी ऑफलाइन या ओनलाइन सौपिंग होती है वो काफी एजी हो जाएगी और आपके जो की अपडेट असानी से मिलती रहे तो दोस्तों यह जो चार टॉपिक है एक एक करके मैं आप लोगों के साथ बात करने वाला हूं यह जो चार टॉपिक है परस्नली जो मैं यूज करता हूं अपनी सौपिंग में ऑफलाइन या ओनलाइन मैं उसी के हिसाप से आप लोगों क में घर करितना है तो अगर मेरे बात करो चैसे लॉक्य अगर मुझे पपाइव प्लस आप जा आ वो काफी important होता है आपको budget set करना पड़ता है उस हिसाब से आप किसी भी brand की तरफ जाते हैं जो दूसरा option है उसके तरफ चले तो दूसरा option होता है brand ठीक है अगर आप पहले आपने budget set कर लिया जैसे मैंने बता है आपको 5000-6000 की range आप खरी सकते हो अब इसलिए आप Nike की तरफ ज चूज़ करनी है मुझे कौन सी brand में जूता लेना चाहिए आप compare कर सकते हो obviously कुछ online reviews होते है market में आप उन्हें देखके भी brand के जो reviews होते हैं उन्हें compare करके आप brand की तरफ जा सकते हो obviously अभी देखो मेरे साब से जैसे अडिडा से Nike अभी market में सबसे popular brand है और कुछ brand और popular है जो कि इंडिया में नहीं मिलते हैं अगर आप online लेना चाहते हो बार से अगर आप इंपोर्ट करते हो तो वह बहुत अलग है तो यह जो दो points है यह normal points है तीसरा जो point है वह काफी important है में भी काफी अची help हो जाती है जैसे अगर मैं बात करूं मेरे लिए अगर मुझे ट्रेनिंग के लिए सूज लेना है अगर मुझे heavy workout weightlifting वगरा करनी है तो जीमिंग में अगर मैं ट्रेनिंग सूज यूज़ करूंगा तो अब इसलिए performance भी मिलेगा और सूज भी long term तक चल है वह जल्दी डामेज होता है और फिर हम जो भी ब्लेम होता है वह ब्रैंड पर डाल देते हैं कि यह नाइकी का जूता था या डिडास का जूता था बहुत जल्दी खराब हो गया बिकॉस मैं इसे बास्केट बोल में यूस कर रहा था पर आप यह ब्लेम नहीं देंगे कि वहाँ पर मेंट्स रणिंग सूज लिखा होता है तो यह भी काफी आवेर्णेस होनी चीए हैं आप में कि बास्केट बूल का कैसा सूज हो सकता है ट्रेनिंग सूज कैसे होते हैं रणिंग सूज कैसे होते हैं थोड़ी आपके अंदर होनी चीए आप ओन-laiन यह गूंगल होता है वह काफी इंपोर्टन होता है अगर आपके पास एक्षिन डिटन का टाइम नहीं है ठीक है अगर आप किसी सूज या किसी अधर कैटेगरी के स्नीकर या अधर ब्रैंड ट्राय करना चाहते हो तो नॉर्मली काफी सारे लोगों को अगर जो लोग कंफ्यूज रहते हैं जिनको डाउट्स होते हैं तो मैं उन लोगों से यही कहना चाहूंगा कि आप जो अल्रेडी सूस्पैन रहे हो जो आपको सबसे मोस्ट कमफर्टेबल है साइज में उसका साइज चेक करिए इन सेंटीमीटर ओके नॉट इन यूके प्रफिट हो जाएगा तो यह जो कुछ टॉपिक से मैं आप लोगों के साथ सेर कर रहा हूं कुछ लोगों के लिए काफी है जिनको डाउट्स होते हैं ओलाइन शॉपिंग या ओफ्लाइन शॉपिंग में ठीक है तो उमीद करते हूं आप लोगों को वीडियो जो अच्छ